हलो दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपनी यूटूब चैनल केटी ग्लासेस में आज के इस वीडियो सेशन में हम चाचा करेंगे प्रिंस्पल आप इनेरेटेंस एंड बैरियेशन का पार्ट नमबर एट तो आज का जो सबसे पहला क्यूशन है इसमें पूछा गया ह आइडेंटिफाइद सिंड्रोम Region A and B ईटाइग्राम A और B इसमें में सिंड्रोम को देखना है ए इनमें इनका जो बाटी स्टक्चर है वह नियरली सेम दिख रहा है तो इसमें डाउन सिंड्रोम तो हो गा नहीं ठीक है तो दूसरी condition में है इसमें client filter syndrome होगा और या फिर इनमें turner syndrome होगा तो देखे client filter syndrome में जो होता है वो क्या होगा कि six chromosome जो होगा उसमें जैसे xy है तो ये double y हो सकता है या फिर double x और y हो सकता है तो ऐसी situation में जो male होगा वो बिल्कुल नार्मल जैसा ही दिखता है तो ये condition हो सकती है और female जो होती है female के अंदर turner syndrome अगर हो तो ऐसी condition में female भी नार्मल दिखती है बट इसमें जो x chromosome है वो एक zero हो जाता है तो ये option number भी हो सकता है लेकिन अगला भी option देख लेते हैं और यहाँ पे जो next option दिया गया है c में turner syndrome इसमें होगा तो ये male में तो होता नहीं है और उसके अलावा female में client filter फिलाल ऐसा हो सकता है तो c option गलत हो जाएगा और d option जो है इसमें भी turner syndrome दिया गया है और फिर down syndrome इसमें दिया गया है तो ये भी नहीं हो तो इसका जो b वाला option है वो सबसे correct हो जाएगा कि male के अंदर client filter syndrome और female के अंदर कौन सा turner syndrome होगा इसके बाद अगला जो question दिया गया है यहाँ पे इस question में पूछा गया है इसमें देखेंगे तो which karyotype present monosomy इनमें से कौन सा जो karyotype होगा वो monosomy condition को represent करेगा तो यहाँ पे ध्यान देजिए जो karyotype होगा इसमें हमें बारी बारी से जैसे देखेंगे 2n plus 1 है तो यह trisomy हो जाएगा और यह 2n minus 2 है तो यह तो फिलाल 0 हो जाएगा तो ऐसी condition यह भी option गलत हो जाएगा पहला भी गलत है तो इसके बाद अगर यहाँ पे देखेंगे आपसा नंबर c में तो 2n minus 1 में अगर हम इसको 1 को minus करेंगे तो ऐसी condition में यह नाएगा तो यह mono-somy होगा ठीक है और इसमें अगर d वाले में देखेंगे तो यह तो फिलाल 4 हो जाएगा तो यह भी mono-somy नहीं होगा तो यहाँ पे जो आपसा नंबर c होगा वो सबसे correct answer हो जाएगा अगला जो question है which karyotype represent trisomy इनमें कौन सा karyotype trisomy condition को represent करेगा तो इसमें जो पहला option दिया गया है 2n plus 1 तो यह पहला option ही इसका trisomy हो जाएगा ठीक है तो बाकी तो अल्रेडी नहीं represent करेंगे तो यह trisomy condition होगी 2n तो यह 3n हो जाएगा 3n मतलब trisomy condition find out the total number of mandalium disorder इसमें हमें mandalium disorder को total find करना है तो इनमें कौन-कौन से mandalium disorder होते हैं ठीक है तो ऐसी condition में अगर हम देखेंगे जिसमें बारी-बारी से हमें एक-एक रोग को देखना होगा और एक-एक रोग में से कौन-कौन से यहाँ पे mandalium disorder को represent करेंगे इससे discuss करना है तो यह उससे पहला यह जो रोग है cystic fibrosis, यह mandalium disorder नहीं होता है लेकिन जो दूसरा रोग है hemophilia, sickle selenemia, यह हो गया, दो हो गया, इसके लावाँ यह तीसरा हो गया, color blindness, इसके बाद अगर अगला जो देखेंगे thalassemia, यह भी mandalium disorder है तो यह 4 हो जाएगा, इसके लावाँ यह पां तो cystic fibrosis, यह भी mandalium disorder होता है, तो यहाँ पे option number 6 जो होगा, यह सबसे correct हो जाएगा, तो C वाला option जो है, correct हो जाएगा, सबके सब इसमें mandalium disorder ही थे, ठीक है, इसके बाद अगला जो question है, इसमें अगर हम देखेंगे, तो यहाँ पे पूछा गया है, इस question के अंदर, 145 में, which of the following is sex linked recessive disorder, इसमें से कौन सा जो option है, वो sex linked disorder को सो कर रहा है, तो पहला जो है, monomyotonic dystrophy, यह six linked character को नहीं सो करता है, sickle selenemia, यह autosome की वज़े से problem create होती है, hemophilia जो विमारी होती है, या lady किसकी वज़े से होगी, sex linked character के कारण होती है, जबकि phenyl ketonuria, यह autosome की वज़े से होती है, तो option number से इसका correct हो जाएगा, इसके बाद अगला जो question है, 146, इसमें दिया गया है, which of the following is an autosomal dominant threat, इसमें से कौ सा autosomal dominant threat है, तो इसमें जो पहला option दिया गया है, phenyl ketonuria, autosomal dominant trait है, तो देखिए, autosomal dominant की वज़े से नहीं होता है, यह recessive trait की वज़े से होता है, इसके लावन sickle selenemia भी recessive trait की वज़े से होता है, है तो autosome ही, लेकिन hemophilia की अगर हम बात करें, यह sex link inheritance हो जाएगा, तो myatonic dystrophy जो होगा, option number D, यह सबसे इसका correct answer हो जाएगा, यह मतलब जो बिमारी होती है, वो autosomal dominant trait की वज़े से होती है, इसके लावन अगला जो रोग है, इसमें दिया गया है, queen victoria watch carried of which disease, जो queen bacteria थी, victoria थी, उन्होंने, उनमें कौन सी disease या problem दिखे थी, तो victoria के अंदर, generally hemophilia दिखी थी, यहाँ पर option number C, जो है, उस सबसे correct answer इसका हो जाएगा, इसके बाद अगला जो किप्सन दिया गया है, 148, इसमें पुछा गया है यहाँ पर, sickle cell anemia is caused by the sub-situation of glutamic acid, glutamic acid glue, by the sixth position of beta glutamic globin chain hemophilia molecule, तो इसमें यह पूछ रहा है, इसमें, कि जो sickle cell anemia है, वो किसके द्वारा होता है, जबकि इसमें glutamic acid की position को generally दिया गया है, तो यहाँ पर ध्यान दिजिए, जो position के basis पर अगर हम देखेंगे, जिसमें, जो glutamic acid होगा, वो option number D, valenine जो होगा, valenine वाली position पर रहेगा जब यह, तो sixth position beta cell दिया है, तो globin chain of the hemoglobin molecule, तो जो globin chain होगी, वो valenine position पर होगी, इसके बाद अगला जो question दिया गया है, 149, 149 में पूछा गया है, which are the following defective in PKU, इन में से कौन सा PKU के अंदर defective condition को सो करेगा, तो defective condition को अगर इसमें हम देखेंगे, यहाँ पर जैसे ध्यान दिया जाए, तो option number C है, option number C है, फिनाईल, जो इसमें enzyme होगा, फिनाईल अलानीन, enzyme यह tyrosine में बदलता है, तो ऐसी जो condition होती है, इसमें phenyl ketonuria होता है, ठीक है, phenyl ketonuria होता है, तो इसमें enzyme C जो होगा, आपसन यह सबसे correct match करेगा, तो इसमें C वाला जो होगा, वो correct match होगा, इसके अलाना, अगला जो condition दिया गया है, 150, 150 में पूछा गया है, which of the following is true about phenyl ketonuria, इसमें इसमें कौन सा correct है, phenyl ketonuria के संबंद में, तो phenyl ketonuria के संबंद में, अगर हम देखेंगे, जिसमें जो correct answer हो जाएगा, इसका, वो option number D होगा, इसकी वज़ा क्या है, क्योंकि इसमें mental retardation भी होता है, phenyl ketonuria के अंदर जो problem है, उसके अंदर देखा जाए, तो इसमें mental retardation भी देखने को मिलता है, इसके अलाबा, accumulation of phenyl and pyruvic acid derivatives, यह भी इसमें condition होती है, artosomal recessive rate भी होते हैं, और इसके अलाबान तो हिसाब से, इसका option number जो डी है, वो सबसे correct answer हो जाएगा, इसके बाद अगला जो 151 में है, question, इसमें दिया गया है, यहाँ पर, the sub-situations of amino acid and globin protein results, due to the single base, single base, single base, sub-substitutions, single base substitutions, at the sixth codons of beta-globin genes, तो इसमें beta-globin genes पर कोडान पूछा गया है, तो कोडान इस पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर ध्यान दिचे, कोडान इसका जो होगा, वो होगा, G-A-G and G-U-G कोडान होगा, तो G-A-G और G-U-G जो कोडान होता है, वो इस beta-globin, तो अगला question इसमें दिया गया है, which of the following amino acid is not present in first six amino acid affected by beta chain of hemoglobin, तो इसमें कौन सा जो amino acid है, वो affected नहीं होगा, beta chain के, beta chain के अंदर, जिसमें जो amino acid, glutamic acid होती है, GLU जो दिया गया है, start form इसका glutamic acid, यह action इसका correct हो जाएगा, यह जो amino acid है, वो beta chain hemoglobin, which of the amino acid is not present, तो glutamic acid नहीं present होती है, अगला जो question है, identify A, B and C, in diagram, इसमें जो diagram दिया गया है, इसमें A, B, C को हमें identify करना है, तो इसमें जो A है, तो यह normal hemoglobin A है, gene है, यह GAG को represent कर रहा है, B इसमें दिया गया है, यह मारेने को represent कर रहा है, और जो C है, यहाँ पे, यह additive position number 6 पे C दिया गया है यह सब किसको represent कर रहे हैं यहाँ पे हमें consider करने तो इसमें अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे प्रापरली दिया गया है जैसे यह बैलीन है, हिस्टिडीन है, लियुसीन है, टिप्टोफैन है इसके लाँ प्रॉलीन है, glutamik acid है तो C वाली position पे कौन सा amino acid होगा तो C वाली position पे यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे amino acid glutamik acid हो जाएगा, ठीक है तो glutamik acid देखें, किस वाले option में match कर रहा है तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो इसमें जो option number 8 है इसमें already c position पे glutamic acid है तो यह correct हो जाएगा बाकी में बाकी में नहीं है तो ठीक है तो इसका option number a सबसे correct answer हो जाएगा इसके बाद अगला जो किप्सन दिया गया है इसमें पुछा गया है identify a,b and c इसमें भी हमें a,b,c को identify करना है से मुसी तरह का figure है तो इसमें वही properly देखेंगे c किसको represent करेगा तो इसमें पहला option जो दिया गया है इसमें जो पहला option दिया गया है इसके अंदर देखेंगे तो valine है, histidine है, lefine है, tiptofen है, proline है और यहाँ पे glutamic acid को दिया गया है तो glutamic acid है इसमें पहले से, तो ऐसे condition में इसका जो option number c होगा, वो represent करेगा valine को तो valine देखते हैं किसमें है, तो valine यहाँ पे a में c पे नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, b वाले option में है तो इसका option number जो b होगा, वो सबसे correct match करेगा इसके अलामा, next जो question है, 155 है, इसमें पूछा गया है, name the amino acid which has its two molecules present at in same first seven amino acid of beta chain of hemoglobin तो beta chain के hemoglobin पे जो दो molecule है, 7 amino acid के beta chain पे, इनका नाम क्या होगा, इनका नाम बैलीन होगा, फिर उसके बाद इनका नाम या फिर histidine होगा, लीवसीन होगा, या फिर glutamic acid होगा तो ध्यान दीजे, इसका नाम जो दूसरा molecule होता है, 7 amino acid का beta chain पे, इसका नाम हो जाता है glutamic acid, तो option number जो D है, वो सबसे correct match करेगा इसके बाद अगला जो किप संदिया गया है, इसमें पूछा गया है, यहाँ पर, probability of which are the following extremely rare तो इनमें से कौन सी probability, rare condition में देखने को मिलती है, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो जो option पहला है, carrier female in hemophilia पहले है, यहाँ इसा होता है, दूसरा जो option दिया क24, carrier male in hemophilia में होता है, तो यहाँ Intel का इसा भी नहीं होता है। affected male in hemophilia, hemophilia में केवल male ही affected होंगे, ऐसा भी नहीं होगा, इसके लावा option number जो D दिया गया है, वो है affected female in hemophilia, ये सब इसका correct answer हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूछा गया था poverty, मतलब संभावना पूछा गया था extremely rare case में, तो rare case में जो female होगी, वो hemophilia से affected होती है, अगला जो question यहाँ पर दिया गया है, in hemophilia, how many proteins that is part of cascade of protein involved in the clotting of blood affected, तो blood को clot करने में, कुल कितने protein इसमें responsible होते हैं, तो इसमें अगर हम देखेंगे, तो एक होगा, दो होगा, या फिर तीन होगा, या फिर धेर सारी होंगे, तो तीन protein खास करके होते हैं, जो blood clotting में affected होते हैं, इसके अगला जो question है, इसमें दिया गया है, disease phenotype in sickle cell anemia, so which are the following genotype, इनमें से कौन सा जो disease होगा, वो sickle cell anemia को represent करेगा, कौन सी condition में sickle cell anemia होगा, तो यहाँ पे अगर दिखेंगे sickle cell anemia जो होगा, वो दोनों recessive condition की वज़े से होगा, तो इसमें तो नहीं होगा, इस वाले option में, option number जो B है, यहाँ पे sickle cell anemia ऐसी position में होता है, इस वाली position में एक recessive है, तो इसमें नहीं होगा, आलाब दीच वाला option भी नहीं होगा, तो option number B, इसका correct answer होगा, ऐसी condition में 100% sickle cell anemia हो जाएगा, अगला है variation in DNA is due to, जो DNA होगा, उसमें variation किसकी वज़े से होता है, mutation की वज़े से, recombination की वज़े से, या इन दोनों की वज़े से, या इन में से कोई नहीं, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे कि जो variation वाली process होती है, वो generally mutation और recombination दोनों के कारण होगी, तो जो option number C है, वो गया है, यहाँ पर, alternation in chromosome में be due to, तो chromosome में alternation किस वज़े से होता है, तो chromosome का जो alternation है, इसमें देखेंगे, तो पहला आपसान है, deletion आपसे की segment DNA, तो इसकी वज़े से नहीं होगा, addition of segment of DNA, इसकी वज़े से भी नहीं होगा, अगला जो option है, उसमें दिया गया है, duplication of segment DNA, इस इसके बाद अगली जो इस्थिति दिया गया है, इनिया तीज मनतब इन सभी की वज़े से होता है, तो ध्यान दीचे, तो जो alternation DNA के अंदर होगा, इनमें से कोई भी एक कारण होगा, उसकी वज़े से हो जाएगा, ठीक है, प्रापरली, तो आज के लिए बस इतना ही, बाक वीओ के अंदर डिसकस करेंगे, धन्यवाद,